जो ज़्यादा बड़े बड़े प्लांट्स हैं ना हमारे टेरेस गार्डन पर, वो मुझको दिखते नहीं थे। मैं उनसे हाइट में काफ़ी कम, वो हाइट में इतने ज़्यादा, तो मैंने उसको टॉप फ्लोर के ऊपर से देखने की कोशिश की तो कुछ इस तरीके से दिखे। दिखे क्या? दिखे ही नहीं, मतलब कि समझ ही में नहीं आ रहा था कि इसमें कौन से प्लांट कहाँ पर छिपे हुए हैं। एक दूसरे को सब कवर कर लिया है। वैसे तो मैं आज एक साग ग्रो करने जा रही हूँ। तैयारी मैं बहुत पहले कर चुकी थी, शेयर भी कर चुकी थी, लेकिन फिर देखने में लग गई। मैंने सोचा एक छोटा सा व्यू आपको दिखा दूँ, तो अपने हाथ पर मैंने उल्टा लटका लिया अपने मोबाइल को और कुछ इस तरीके का व्यूज़ देखने को मिला। बोगनवेलिया है, करी पत्ता है, अमरूद का पौधा है, शमी का पौधा है और तुलसी के बड़े-बड़े पौधे जिसमें काफ़ी सारी मंजरी जो मुझे चाहिए रहती है और मैं उसको ग्रो करके रखती हूँ। ये सारे प्लांट्स कितने खूबसूरत लग रहे हैं माशाल्लाह। बड़े से काम को करने के लिए पहले छोटी सी कोशिश करनी पड़ती है। तो अभी कुछ हफ्ता भर या उससे थोड़ा सा ज़्यादा हुआ होगा, मैंने एक छोटी सी कोशिश की थी। फर्स्ट टाइम नारी का साग, करीमुआ साग, कलमी साग या water Spinach इसको बोलते हैं, इसको ग्रो करने की। तो सब्ज़ी वाले भैया से मैंने एक टहनी मांगी थी कि लाइए इसको ग्रो करके देखते हैं कि क्या होता है। तो मैंने बस डिस्पोज़ल ग्लास में पानी भरकर थोड़ा सा रख दिया। पहले तो कुछ दिन वहीं किचन में ही रखा और फिर मुझे मुरझाई मुरझाई सी लगी तो मैंने टेरेस पर लाकर इस गमले पर रख दिया। और बस मैंने देखा दो से तीन दिन में ही इसमें बहुत बेहतरीन सी जड़ें आ गई हैं। तो मुझे बहुत खुशी हुई। ये देखिए वाइट वाइट रोड सी। तो धीरे धीरे पानी घटता, बारिश हो जाती, भर जाता, या हम वाटरिंग करते थोड़ा बहुत उस ग्लास में चला जाता, पर मैंने मिट्टी के ऊपर यहाँ रखा था। अब मुझे लगा कि अरे वाह, ये तो बहुत अच्छा साग है, कितनी ईज़िली तरीके से ग्रो हो रहा है, तो क्यों ना हमें खाना पसंद है तो उगाना भी पसंद होना चाहिए। तो खाइए, उगाइए, उगाने के बाद फिर खाइए, बहुत अच्छा साग है। आराम से मैंने पहले से तैयार की हुई मिट्टी में एक गड्ढा किया ताकि जड़ें बिल्कुल भी डैमेज ना हो और इसको इस तरीके से रख दें और मिट्टी को आसपास कवर कर दें। जड़ें बिल्कुल नहीं डैमेज होना चाहिए। तो बस जड़ों को मिट्टी के अंदर दबाना था। वैसे water Spinach है, ऐसे स्पेस पर जहाँ के पानी ज़्यादा होता है, फील्ड होते हैं, वहाँ पर ये बहुत ईज़िली ग्रो हो जाती है। बहुत फेमस है और बहुत सी बीमारियों में इसका साग बनाकर खाया जाता है। जैसे कि जिसको गैस की बीमारी हो, इस साग को खाए, हफ्ते में दो से तीन बार खाए। देखिए मैंने मिट्टी को दबा दिया काफ़ी अच्छे टैप कर करके और जड़ें इसके अंदर ढक गई हैं। इसमें यही ग्लास के पानी की मैं वाटरिंग कर देती हूँ। और हाँ, डायबिटीज़ के पेशेंट को इसका साग देना चाहिए, मल्टीविटामिन्स, न्यूट्रिएंट्स से भरपूर, कैल्शियम का सोर्स। और जिसको कि शुगर के पेशेंट हो उनको दीजिए और लीवर जिनका कमज़ोर हो उन्हें खाना चाहिए। जो अपने वज़न से मजबूर हैं, जिन्हें घटाना है, उनको भी ये साग का इस्तेमाल करना चाहिए। ज़्यादा तो हर चीज़ की बुरी होती है, लेकिन बस एक बैलेंस में खाइए, हर चीज़ फ़ायदा करती है। तो आप भी ये साग झट से उगा लीजिए और इस वीडियो पर लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।